तो अभी हमने संख्या 121 में 11 का भाग कैसे दें यह सीखेंगे, यानी 121 Divided by 11 का कैलकुलेशन करेंगे। किसका Divide करना है? 11 का, किसमें? 121 में। 11 का भाग की शुरुआत कैसे करें इसको समझते हैं। जब दी गई संख्या इससे बड़ी हो, इसका तुलना कैसे करना है? जितने अंक की संख्या उतने अंक के साथ तुलना करूँ। क्या 11 से बड़ा है? यस, तो Divide करना शुरू करते हैं। 11 का पहाड़ा कितनी बार लें कि 12 से बड़ा ना आए, या 11 का पहाड़ा से नहीं करना चाहते हैं तो 11 को 1 से लेकर 9 तक कौन सी संख्या से गुणा करें कि 12 से बड़ा ना आए। जैसे 11 को हमने 1 से गुणा किया, कितना आ रहा है? 11, तो भाग गया एक बार, कितना आ गया? 11। फिर हमने घटाया, एक आ रखा, ऊपर से एक को यहाँ नीचे लाया, फिर गया एक बार, कितना आ गया? फिर 11, फिर हमने घटाया 0 आ गया। ठीक है, तो ये आपका क्या है? भागफल है। इसके बराबर हम अपना भागफल लिखते हैं, यानी answer है ये आपका। ओके, आसान है।